आज कर रिस्पी है आरवी पत्ते का पोकोड़ा जीरो माइल कीचन चैनल में आपका स्वागत है और इसको बारीती काट लेने आशे इस तरह से हम अरवी पत्ते को बिलकुल बारी काट लेंगे अरवी पत्ते काटने के बाद अब हम प्याज को काट लेंगे प्याज को भी बिलकुल बारी काट लेंगे अब आलो को काट लेंगे आलो को भी हम बारी काटना है अब हमारा ये मिश्रन तयार है आलू, प्याज और जुरी पता को काटने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा इसके बाद हम पेश्ट बनाएंगे अद्रक, हरे मिर्च, लैसुन, इन तीनों का पेश्ट बना लेंगे ये पेश्ट अब बिल्कुल तयार है ये अद्रक लेस्ट बनाएंगे पेश्ट है, वो और इसमें हम डाल देते हैं और इसमें हम आइड करेंगे एक टू स्पून गुलमेश पौडर, हाफ टी स्पून जीरा पौडर, हाफ टी स्पून हल्दी पौडर और आप स्वादा अनुसार नमक डाल सकते हैं और दो बड़े चम्मच बेशन की ले लेंगे और तीन चार घंटे पहले भीगोया हुआ च्छना इसमें हम डाल देंगे अब सब को हम ऐसे मिक्स कर लेंगे कराही अब गर्म हो चुकी है, अब इसमें हम मस्टर्ड वैल डाल लेंगे और अब जो हमने मिस्रन बनाया था उस मिस्रन का गोला बनाएंगे और परतेग गोले को एक एक कर डालेंगे झाले हुआ ठाले हुआ टूब झाले हुआ प्रण को आज़ को एक पाले हुआ जब तो चुआ है स्टीज लगके स्टीज सुटें वड़ाख कि अंग लचा एका लगानी कि आपके दिए सबहागानी कि अवड़ा है रावना चाँस्ते ड़ो प्माबना कि दुटेंगा नवड़ा प्ता हैं इस तरह से हम इसको उलट उलट कर अच्छे से पका लेंगे यह पकने के बाद ब्राउन हो चलेगा यह वीडियो जो अगर आपको पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें अब देखिए इसके कलर में चेंजे जा गई है, यह ब्राउन हो गया है यानि कि यह पक चुका है, अब इसे निकालते हैं यह हमारा गर्मा गर्म अर्वी पत्ते का पकोड़ा तयार है, अर्वी पत्ता या जूरी पत्ता और उसके साथ है यह टेस्टी चट्मी आए अब हम चत्नी मिना लेते हैं जो पकोड़े के साथ खाने वाले हैं तो एक टमाटर ले लिए और तीन से चार के लिया लैसूं का और फिर आप जितना तीखा खा सकते होतना मिर्चा ले लीजिए और यह हम आम चुट ले लिए हैं तो आए इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं और फिर हम थोड़ा सा नमख इसमें अड़ कर देंगे तो आज इसको हम पीस लेते हैं यह देखिए हमारी चट्नी बिल्कुल तयार है अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार यह देखिए नमस्कार पना, कि वे खिर देखिए झाल झाल